हेलो दोस्तो इस मौटिवेशन स्टोरी को एक साल में 6 मिलियंस भी उस मिले है आपको ऐसे हजारों चैनल यूट्यूब पर देखने को मिलेंगे जिन में सब कुछ AI की मदस्य होता है और इनकी महीने की इंकम हजारों में नहीं लाखों में होती है और यह आप खुद चेक कर सक करते हैं जिसके लिए आप किसी भी चैनल का लिंक कॉपी करके शोशल बिलेट की वेबसाइट पर पेस्ट करेंगे तो आपको यहां चैनल की मंतली और डेली इंकम देखने को मिल जाएगी दोस्तो आज के इस वीडियो में हम AI का यूज करके एक ऐसा ही चैनल बढ़ाने वा तो दोस्तो चैट GPT से मैं पूछ लेता हूँ 5 YouTube चैनल नेम अब इन 5 चैनल नेम में से मैं सलेक्ट करूँगा Be Inspired बाकी आपको जो पसंद आए आप वो सलेक्ट कर सकते हैं अब आपको क्रियेट करना होगा एक चैनल जो आपके सिर्फ एक क्लिक से हो जाएगा जिसके लिए आप YouTube अप्लिकेशन और Google Chrome दोनों का यूज़ कर सकते हैं Chrome पर आपको लिखना है YouTube.com अब राइट साइड में आपको टॉक पर कॉर्णर में इमेल का लोगो दिख रहा होगा जिस पर क्लिक करके Create चैनल पर क्लिक करते ही आपका चैनल बन जाएगा लेकिन दोस्तों आपको अ जिसके लिए आपको आना है Stable Diffusion Online पर यह एक Open Source AI जनरेटर है जो आपके टेक्स्ट को पिक्चर में बदल देता है यहां आप अपने according कुछ भी सर्च कर सकते हैं मैं यहां सर्च करूंगा Motivation Boy Be Inspired Cartoon Profile Picture अब आपका Profile Picture भी सेट हो गया है और दोस्तों अब आपको बनाना ह होगा YouTube Banner जो Canva की मदद से आप बना सकते हैं अब आपका पूरा चैनल बनकर तयार हो गया है अब आती है बारी असले चैलेंज की जो की है वीडियो बनाना तो दोस्तों उसके लिए आपको सबसे पहले टार्गेट करना होगा अपनी ओडियंस को जिनके लिए आप यह पढ़ाई में मन नहीं लगता मैं उनको कुछ इंस्पिरेशन देना चाहूंगा तो दोस्तों अब आपको वापस कूद कर आना है चैट जीपीटी पे और यहां पर स्टोरी के लिए अपना टाइटल डाल देना है जैसे मैं यहां पर लिखूंगा How to focus on study give me a inspiring short story और आप दे अब दोस्तों आपने जो story chat GPT से copy की है उसे यहां पर paste कर देना है और जो voice आप चाहते हैं उसे check करके select कर लेना है और बस generate पर click कर देना है और आपकी audio ready हो जाएगी Once upon a time, there was a young boy named Jack who dreamed of becoming a successful doctor. He knew that the key to achieving his dream was to study hard and do well in school. However, Jack often found it difficult to focus on his studies. He would get distracted. और जो audio आपने 11 lab से download की थी उसे आपको upload audio पे click करके upload कर देना है और फिर कर देना है दोस्तों proceed पर click और थोड़ा सा करना है wait और फिर customize video पर click कर देना है अब आपको जो background video चाहिए उसे visual पे जाकर आप select कर सकते हैं अब video आपका बिलकुत तयार हो चुका है अब इसको हम कर देते हैं YouTube पर upload और दोस्तों याद रहे जब भी आप YouTube पर वीडियो अपलोड करें तो unlisted करके ही करें जब तक tags, description, title और thumbnail set ना हो जाए तब तक आपको वीडियो पब्लिक नहीं करना है वीडियो अपलोड हो रहा है तब तक हम thumbnail बना लेते हैं जिसके लिए आपको canva पर आना है YouTube thumbnail पर click करके ratio select हो जाएगा और जो आपकी पसंद का image है उसको आपको यहाँ पर upload करके अच्छा सा tag उस पर लिक देना है thumbnail बहुत ही आसानी से आप create कर लेंगे thumbnail को download करके वीडियो पर set कर देना है और अब आपको चाहिए एक catchy title जिसके लिए आपको वापस आना होगा chat GPT पर और यहाँ पर catchy title सर्च कर लेना है जैसे मैं सर्च करता हूँ generate few catchy YouTube वीडियो टाइटल for focus on study inspiring story और अब आपको जो अच्छा लगे आप उसे choose कर सकते हैं और इसे आपको YouTube वीडियो के title और description दोनों में paste कर देना है और tag में भी इसको एक बार लगा देना है तो दोस्तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिए मिलते हैं बहुत जल नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद झाल